एक सिपाही डिप्टी एसपी के पास जाता है और जाने के बाद वो कहता है कि साहब, अब तो कम से कम सच बोल दो, मुझे आदेश दिया गया है पट्टा लाने के लिए। वो पट्टा जिससे क्या अपराधियों को पीटने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जिनसे सच उगलवाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जब अधिकारी ये बात कहता है कि साहब मैंने तो बिल्कुल सच सच बता दिया है, ये तो ज़बरदस्ती वाली बात हो जाती है। अब सिपाही पट्टा लेके आता है और लाने के बाद उन अधिकारियों को देता है। अधिकारी उस पट्टे से उस अधिकारी की सेवा करना शुरू कर देते हैं, यानी कि पिटाई करना शुरू कर देते हैं। लेकिन तब भी वो अधिकारी बोलता नहीं है। उसके बाद फिर बुलाया जाता है, मंगाया जाता है बर्फ़ की सिल्लियों को। उन बर्फ़ की सिल्लियों पर उस डिप्टी एसपी को लिटाकर और फिर उस पट्टे से उनकी सेवा की जाती है। सच सामने आ जाता है। कहते हैं कि आन मिलो सजना जब आता है तो अच्छे अच्छे सच बोलने लगते हैं। उस अधिकारी ने भी सच बोला और ऐसा सच बोला न केवल उस ज़िले में बल्कि पूरे प्रदेश में इस सच की गूंज फैल जाती है। कहते हैं कि पुलिस रक्षक के रूप में काम करती है, लेकिन कभी-कभी पुलिस भक्षक भी बन जाती है। आज की इस कहानी में भी कुछ ऐसे ही होता है। एक अधिकारी था जो रक्षक की जगह भक्षक बन गया था और उसका जो चेहरा सामने आता है तो लोगों को यकीन नहीं होता, बल्कि प्रदेश सरकार उस अधिकारी को हमेशा हमेशा के लिए अपने पद से, उसके पद से टर्मिनेट कर देती है, बर्खास्त कर देती है कि तुम इस पद के लायक नहीं हो। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं Usman Saifi. आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये सच्ची घटना है उत्तर प्रदेश के ज़िला मथुरा की। बात कर रहा हूँ 9 जुलाई 2003 की शाम लगभग 7 बजे के आसपास। शहर के एक जाने माने डॉक्टर हैं जिनका नाम डॉक्टर उमेश चंद माहेश्वरी। उमेश चंद माहेश्वरी शाम लगभग सात सात बजे के आसपास अपने नर्सिंग होम से निकलने के बाद वो घर जा रहे थे। रोज़मर्रा की तरह अपनी कार से जाते थे। बिल्कुल नहीं जानते थे कि आज उनकी ज़िंदगी में कुछ नया होने वाला है, कुछ ख़राब होने वाला है। दरअसल शाम सात बजे के आसपास जैसे ही वो गोविंद नगर इलाके के मसानी तिराहे के पास से गुजर रहे थे, अचानक ही एक पीछे से सेंट्रो कार आती है, उन्हें ओवरटेक करती है। ओवरटेक करने के बाद उनकी गाड़ी को रोक लेती है। वो समझ नहीं पाए कि सेंट्रो कार से दो लोग उतरते हैं, उनके हाथों में हथियार होते हैं और हथियार लेकर वो सीधे पहुंच जाते हैं डॉक्टर के पास। डॉक्टर साहब से कहते हैं कि डॉक्टर साहब, चीखने चिल्लाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, यदि चीखने और चिल्लाने की कोशिश की तो आप अपनी जान से हाथ धो बैठोगे। अब डॉक्टर साहब शांत पड़ जाते हैं। एक व्यक्ति उनकी गाड़ी में ड्राइवर की सीट ले लेता है, डॉक्टर साहब को साइड में बिठाया जाता है और डॉक्टर साहब चीखे ना चिल्लाए ना, उनके गन उनकी कन पट्टी पे लगा दी जाती है। डॉक्टर साहब शांत हो जाते हैं। अगली वाली गाड़ी वालों को यकीन हो जाता है कि डॉक्टर साहब का अपहरण कर लिया गया है। अगली सेंट्रो आगे आगे होती है, डॉक्टर साहब की कार पीछे पीछे होती है। और इस दृश्य को एक दो लोगों ने देखा था, पूरी तरह से नहीं जानते थे कौन है, क्या हो रहा है क्या नहीं, समझ ही नहीं पाए थे। अब डॉक्टर साहब जब घर नहीं पहुंचते तो घर वालों की टेंशन बढ़ जाती है। घर वाले अब उनका इंतज़ार कर रहे थे, तभी हॉस्पिटल में बातचीत की जाती है कि डॉक्टर साहब तो अभी घर नहीं पहुंचे, क्या बात है। वो कहते हैं कि डॉक्टर साहब तो टाइम से निकल चुके थे, अभी तक नहीं पहुंचे, क्या बात है। अब उनका बेटा डॉक्टर साहब को ढूंढने के लिए शहर में इधर उधर लोगों के पास जाता है, बातचीत करता है कि मेरे पापा को किसी ने देखा है, यहाँ आए कि नहीं आए।
रात कब गुजर जाती है पता ही नहीं चलता और जहाँ से उनका अपहरण हुआ था वो बात फैलते फैलते सुबह तक लोगों को पता चल जाती है कि डॉक्टर साहब का तो शाम को अपहरण हो गया था। ऐसा लगा जैसे क्या उन्हें किसी बदमाशों ने गन पॉइंट पर लेके चले गए थे, क्योंकि पूरी तरह से वो लोग देख नहीं पाए थे। दिन निकलता है, डॉक्टर साहब के बेटे होते हैं शशांक माहेश्वरी, वो सीधा गोविंद नगर पुलिस स्टेशन पहुंचते हैं। वहां जाने के बाद अपने पिता की अपहरण का मुकदमा दर्ज कराते हैं और पुलिस मुकदमा अपराध संख्या 113/2003 के तहत मुकदमा दर्ज कर लेती है। इन, इनकी इस अब धाराएं जो लगानी थी वो धाराएं भी लगाई गई और पुलिस लग जाती है उनकी तलाश करने में, लेकिन कई दिन बीत जाते हैं, वो मिलते नहीं हैं और शहर में हंगामा होना शुरू हो जाता है कि इस तरह से डॉक्टर का अगर अपहरण हो गया है तो फिर लोग कैसे सुरक्षित रहेंगे, क्या होगा इस शहर का। जब लगातार विरोध प्रदर्शन बढ़ जाता है तो जाहिर सी बात है पुलिस पर दबाव बढ़ता है, बात शासन तक पहुंच जाती है। और शासन में जब उन दिनों मुख्यमंत्री थी Mayawati, Mayawati अपने डीजीपी यानी कि हाकम सिंह को बुलाती हैं, उनसे कहती हैं कि ये मथुरा में क्या चल रहा है, इसका ज़रा पता कराइए और इस मामले की जांच कराइए, जो भी आरोपी हों उनको जल्द से जल्द गिरफ्तार करवा के जेल भिजवाइए। उधर डीजीपी साहब ने भी आदेश दिए, लेकिन कई दिन ऐसे बीत जाते हैं, कोई सफलता नहीं मिलती। आखिरकार पंद्रहवें दिन यानी कि 24 जुलाई 2003 को जिला गाज़ियाबाद का एक थाना लगता है मोदी नगर, और मोदी नगर थाना क्षेत्र का एक गांव है बिसोखर। दरअसल यहाँ के जंगल में डॉक्टर साहब की कार लावारिस स्थिति में मिल जाती है। ये सूचना जब अधिकारियों के माध्यम से मथुरा तक पहुँचती है तो लोगों को लगता है कि डॉक्टर साहब कहाँ हैं, ऐसा तो नहीं डॉक्टर साहब के साथ कुछ अनहोनी घटना हो गई हो। अब पुलिस पर लगातार फिर से दबाव बढ़ जाता है। मथुरा पुलिस को एक इनपुट मिला था दिल्ली पुलिस से। अब मथुरा पुलिस दिल्ली के पुलिस के पास पहुंचती है, वहां जाकर संपर्क साधती है तो पता चलता है कि एक ब्रजेश मावी नाम का पश्चिमी उत्तर प्रदेश और दिल्ली का बड़ा बदमाश होता है, जिसका काम ही हत्या कराना होता है, जिसका काम अपहरण करना होता है, जिसका काम लूट करवाना होता है। अब उसके पास जाते हैं, उसके पास जाने के बाद ये पता करने की कोशिश करते हैं कि क्या तुमने उसका अपहरण किया है। कहता है कि साहब मैंने तो अपहरण नहीं किया, लेकिन पता करने की कोशिश करता हूँ, यदि कोई होगा तो मैं तुम्हारे पास जल्द से जल्द सूचना पहुँच जाएगी। अब मथुरा पुलिस वापस आ जाती है और थोड़ा सा बेफिक्रे से हो जाते हैं अपने काम में कि हाँ जल्द से जल्द वो वापस आ जाएंगे। कुल मिलाकर पुलिस अपना काम ठीक से नहीं कर रही थी और डॉक्टर साहब को ऐसे धीरे धीरे करके वक्त आगे गुजर जाता है। लेकिन 3 अगस्त 2003 को डॉक्टर साहब अचानक से प्रकट हो जाते हैं और जैसे प्रकट होते हैं अपने घर पहुंचते हैं, थोड़े परेशान थे, हालत ज़्यादा ख़राब थी। अपने बेटे से कहते हैं कि जितनी जल्दी हो सके उतनी ही जल्दी प्रेस का इंतज़ाम करो ताकि प्रेस वालों के सामने जाके मैं बता सकूं आखिरकार हुआ क्या है। प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाती है। डॉक्टर साहब कहते हैं कि मेरा अपहरण जरूर हुआ था, लेकिन मुझे अपहरण करने वालों ने सकुशल छोड़ दिया है, मेरी गाड़ी को भी दे दिया है, अब बिल्कुल सब कुछ ठीक ठाक है, कोई दिक्कत नहीं है। उधर पुलिस ने इस मामले की इस वाहवाही लेने के लिए सारा का सारा इल्ज़ाम ब्रजेश मावी के कंधों पर रखने की पूरी तैयारी कर ली। उन्होंने कहा कि ब्रजेश मावी पर हमने दबाव बनाया था और दिल्ली पुलिस ने हमारा साथ दिया था, इसलिए डॉक्टर साहब सकुशल अपने घर वापस आ गए हैं, इसलिए कोई दिक्कत कोई परेशानी वाली बात नहीं है। लेकिन कोई नहीं जानता था कि आगे जो Mayawati ने डीजीपी को आदेश दिए थे, एक ऐसी टीम बनाई गई थी जो गोपनीय रूप से जांच कर रही थी, यानी कि वो अपना भेष बदलकर जांच कर रही थी। वो पुलिस की वर्दी में नहीं थी बल्कि बल्कि बिना वर्दी के थी। एसटीएफ की टीम होती है जिसमें एसएसपी आईपीएस अनिल कुमार अग्रवाल होते हैं, एसपी आईपीएस अनंतदेव तिवारी होते हैं, डीएसपी इंद्रजीत सिंह तिब्बतिया होते हैं और अरविंद चतुर्वेदी। ये चार ऑफिसर की टीम होती है और उसके बाद वो टीम मथुरा में, गाज़ियाबाद में, दिल्ली में अलग अलग इलाकों में छान छानबीन कर रही थी और सब के सब इत्मीनान से हो जाते हैं, शांत हो जाते हैं। ऐसा लग रहा था कि अब कुछ भी नहीं है, लेकिन दिन एक दिन ऐसा आता है और वो दिन था उनतीस अगस्त 2003 का ही। डॉक्टर साहब के घर में से एक व्यक्ति केमिस्ट होता है जिसका नाम होता है सुरेंद्र कुमार खंडेलवाल। सुरेंद्र कुमार खंडेलवाल अपने डॉक्टर साहब के यहाँ से एक बैग लेता है और बैग में रखे हुए थे लगभग पाँच लाख रुपए के आसपास। उन रुपयों को लेकर वो चल देता है। जो भेष बदली हुई टीम थी उनमें से भी एक अधिकारी यहाँ पर थे। उन्होंने दूसरे अधिकारी को इनपुट दिया कि यहाँ से कुछ बैग वैग में पैसे वैसे लेकर लेकर निकल रहा है और उस व्यक्ति के पीछे जब करते हैं तो वो व्यक्ति जोनल इंटेलिजेंस ऑफिसर मथुरा के होते हैं त्रिदीप सिंह, जो कि डीएसपी उनकी पोस्ट होती है और डिप्टी एसपी के के घर पर वो बैग लेके जब पहुंचता है तो पुलिस वाले उस व्यक्ति को दबोच लेते हैं उसमें से, और पुलिस अब उनके घर की तलाशी लेती है तो उनके घर से साढ़े ग्यारह लाख रुपए निकलते हैं। अब डिप्टी एसपी भी नहीं जानते थे कि जो पुलिस ने पकड़ा है ये अधिकारी कौन है। जब वो अपना परिचय देते हैं, कहते हैं कि हम एसटीएफ से आईपीएस ऑफिसर अनिल कुमार अग्रवाल। दूसरे बताते हैं कि मेरा नाम अनंत अनंत देव तिवारी है, तीसरे इंद्रजीत और चौथे अरविंद चतुर्वेदी। जब ये अपना परिचय देते हैं तो अब डी, जो डिप्टी एसपी होते हैं अधिकारी, उनकी हालत ख़राब हो जाती है। उनसे पूछा जाता है कि पैसे, वो कहते हैं कि साहब मैं तो अपने प्लॉट खरीदने के लिए ये पैसे का इंतज़ाम कर रहा था, लेकिन पैसे डॉक्टर साहब के घर से कैसे आए, इस बात का वो सही से जवाब नहीं दे पाए। अब पुलिस उन्हें गिरफ्तार करती है, पकड़ती है, थाने लेके आती है और उनसे अपने तरीके से पूछताछ करती है। बताया जाता है कि उस जोनल इंटेलिजेंस ऑफिसर जिसका नाम त्रिदीप सिंह होता है, उस ऑफिसर ने शुरू में तो इस तरह की बातें की, ना नुकर करने की कोशिश की, लेकिन पुलिस ने जब अपने तरीके से पूछताछ की, कहते हैं कि जब पुलिस सख्ती पे आ जाए तो मुर्दे भी बोलने लगते हैं, ऐसा भी कुछ बताया जाता है। और यहाँ भी कुछ ऐसे ही होता है। अधिकारी ने जब बोलना शुरू किया है तो बताते हैं कि जब इनसे पहले इनकी पोस्टिंग अलीगढ़ में थी तो अलीगढ़ में इनकी एक सब इंस्पेक्टर होते हैं मलिक साहब। मलिक साहब से इनकी दोस्ती अच्छी खासी थी। एक दिन ये अचानक से इस मलिक साहब के पास पहुंच जाते हैं। वहाँ पर एक बड़ा हैंडसम लड़का बैठा हुआ था और उस लड़के को ये जानते नहीं थे, लेकिन ये पता चलता है कि उसका नाम बोबी जाट होता है। उसे प्यार प्यार से बोबी जाट और वैसे प्रेमवीर सिंह बोलते हैं।
अब उससे कभी कभार मिलना जुलना होता है, सब कुछ ठीक ठाक, लेकिन अचानक ही इनका अलीगढ़ से इन अधिकारी का, डिप्टी एसपी का ट्रांसफ़र मथुरा के लिए हो जाता है और वो बॉबी जाट इनसे मिलने के लिए मथुरा के ऑफिस में आ जाता है। कहता है साहब क्या हाल चाल है, क्या नहीं है? तो वह कहते हैं ठीक ठाक हैं। उनकी घर की कुछ अपनी पर्सनल प्रॉब्लम थी और पर्सनल प्रॉब्लम के चलते वो चाहते थे कि बॉबी जाट उस समस्या से हमेशा के लिए समाधान निकाल दे, लेकिन इससे पहले कि उसे बता पाते तो बॉबी जाट कहता है कि साहब कुछ बड़ा करना चाहिए। जब बात बड़ा करने की आती है तो बड़ा कुछ करते हैं कि हाँ शहर में एक डॉक्टर है जो बहुत मालदार है, बहुत पैसे वाला है, क्यों ना उसका अपहरण कर लिया जाए। ऐसी कुछ प्लानिंग होती है। बॉबी जाट अपने दो तीन साथियों को तैयार करता है। एक गाजियाबाद का संतपाल गुजर होता है, अमरोहा का सुनील गुज्जर होता है, मेरठ का जाहिद और मेरठ का ही रहने वाला नौशाद होता है। वो चारों लोग मिलकर प्लानिंग करते हैं और ये प्लानिंग होती है नौ जुलाई 2003 की शाम सात बजे के आसपास डॉक्टर साहब का सरे शाम अपहरण कर लिया जाता है। साठ लाख रुपए में रकम तय की जाती है डॉक्टर साहब को छोड़ने की, लेकिन डॉक्टर साहब कहते हैं कि मेरे पास महज चालीस लाख रुपए ही हैं, मैं चालीस लाख रुपए से ज़्यादा नहीं दे सकता। अपने घर पर खबर भिजवाते हैं, चालीस लाख का इंतज़ाम होता है, चालीस लाख दे दी जाते हैं। बाकी की जो बीस लाख रुपए की रकम थी वो इंस्टॉलमेंट में दी जानी थी और शायद ये रकम पहुंचाने के लिए जो केमिस्ट था सुरेंद्र सिंह खंडेलवाल, वो पैसे लेकर जा रहा था और एसटीएफ की टीम ने उस व्यक्ति को पकड़ लिया और पकड़ने के बाद जब इस अधिकारी का नंबर आता है तब ये पूरा का पूरा जाल खुल के आता है। उधर मथुरा पुलिस जो जांच कर रही थी उससे पता चलता है कि मथुरा पुलिस सिर्फ और सिर्फ फौरी तौर पर ऐसी कर रही थी, वो सही ईमानदारी से जांच नहीं कर रही थी, बल्कि जो Mayawati द्वारा जो डीजीपी को आदेश दिए गए थे, डीजीपी के आदेश के बाद जो एसटीएफ की टीम जो काम कर रही थी, असली अपराधी पकड़े जाते हैं और असली अपराधी पकड़ने के साथ साथ वो ऑफिसर पकड़ा जाता है जिसकी इसमें पूरी तरह से संलिप्तता होती है। और जब बात ये पहुँचती है उत्तर प्रदेश सरकार तक तो सरकार को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, उन्हें लगता है कि ये बहुत गलत हुआ है, ऐसा नहीं होना चाहिए था। हालांकि बाद में मुख्यमंत्री बदल चुके थे और इस अधिकारी को हमेशा हमेशा के लिए सस्पेंड कर दिया गया। सस्पेंड नहीं बल्कि बर्खास्त कर दिया गया। कहा कि ये रक्षक के रूप में भर्ती हुआ था, ये भक्षक हो चुका है, इससे समाज को खतरा पैदा हो सकता है, इसलिए इसको रहने का कोई अधिकार नहीं है। उस अधिकारी के खिलाफ भी कार्रवाई होती है। हालांकि वो अधिकारी कोर्ट जाता है, वहाँ जाके राहत की महसूस करने की कोशिश करता है, लेकिन ये बताया जाता है कि कोर्ट से भी उसको राहत नहीं मिल पाती और वो कभी फिर नौकरी पे आ नहीं पाता। लेकिन जो इंस्पेक्टर जो लग, अलीगढ़ में मिला था वो भी जाट के के साथ जो मुलाकात हुई थी इस डीएसपी की, ये भी बताते हैं कि उस इंस्पेक्टर ने ये बोला था कि भाई अगर बकरा कटेगा तो सब में बराबर बराबर बटेगा। हालांकि शुरुआत में वो अधिकारी शामिल नहीं था इंस्पेक्टर, लेकिन बाद में वो शामिल होने की कोशिश कर रहा था, लेकिन एसटीएफ के पर्याप्त सबूत नहीं मिल पाते और वो अपनी जान बचाने के लिए हाई कोर्ट चला जाता है। हालांकि पुलिस ने जो भी इसमें आरोपी होते हैं उन आरोपी को पकड़कर गिरफ्तार किया और गिरफ्तार करने के बाद जब इसका खुलासा किया था तो लोगों को यकीन नहीं हो रहा था कि एक पुलिस का अधिकारी इतना बड़ा कांड कर सकता है।
दोस्तों, इस पूरे घटनाक्रम को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना नहीं है, किसी का दिल दुखाना नहीं है, बल्कि आपको जागरूक करना है, आपको सचेत करना है। और जाते जाते आज नूतन यादव हैं, राजस्थान के रहने वाली हैं, विनोद कुमार हैं जो राजस्थान के रहने वाले हैं। आज इन दोनों का जन्मदिन है, इन दोनों को जन्मदिन की बहुत सारी शुभकामनाएं, बहुत बहुत मुबारकबाद। साथ ही धन्यवाद के रहने वाले हैं मोहम्मद अरमान, मंगलेश सागर आगरा से हैं, परवेज अली उनकी पत्नी नफीसा हैं गोरखपुर से, योगेश कुमार, अकरम खान, पंडित रचित हैं खुर्जा के रहने वाले, अमानत अली हैं, शुभम गुप्ता भोपाल से हैं, पूनम पांडे झारखंड से हैं, मोहम्मद अतीक, बाबूलाल मीणा है राजस्थान से, अलीना आफ्ताब, लक्ष्मण चौधरी बिहार के रहने वाले हैं। इन लोगों ने नाम लेने की अपील की थी। आप सब लोग अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।